हेलो फ्रेंड्स, मैं Priyanka, welcome to my channel. आज की ये रेसिपी आपको पसंद आते हो तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दे और कोई भी सुझाव हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए मूंग दाल। यहाँ पर मैंने पीली मूंग दाल लिया है और ये एकदम सूखा मूंग दाल है, एकदम साफ है। आप चाहो तो इसे पहले धो कर के सुखा कर भी यूज़ कर सकते हो, पर ये एकदम साफ मूंग दाल है। अब इसे हमें पाउडर बनाना है तो मिक्सी में इस तरह से घुमाकर एकदम स्मूथ पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अब इसे एक दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं, क्योंकि इसके साथ हमें और भी कुछ मसाला डालने की ज़रूरत है। तो इसमें इसमें से मैंने एक चम्मच निकाल के अलग से रख दिया है, क्योंकि इसका काम हमें बाद में करनी है। फिर इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच नमक, हल्दी डाल देंगे कलर के लिए और तीखापन के लिए लाल मिर्च पाउडर ज़रूरत के हिसाब से डाल देंगे और इन सब चीज़ों को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि ये पाउडर है, मिक्स करना ज़रूरी है। फिर इसमें थोड़े थोड़े करते हुए पानी ऐड कर देंगे, क्योंकि अभी इसमें से हमें एक बैटर बनानी है। पर ये बहुत ज़्यादा टाइट बैटर ना हो, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिए, क्योंकि बैटर अगर टाइट बनते जाएंगे ना तो इसमें से जो हम फुल्कियाँ बनाएंगे वो बहुत ही हार्ड बनेंगे। तो बैटर को स्मूथ बनाएं, लेकिन उतना टाइट ना बनाएं। बस जिस जैसे हम वो पकौड़े के लिए बैटर बनाते हैं उससे थोड़ा सा टाइट बनाएं। तो ज़रूरत के हिसाब से यहाँ पर पानी डालते जाइए और इसे बनाते जाइए, क्योंकि ये पाउडर है तो ये पानी को काफ़ी ज़्यादा सोख लेता है और ये डिपेंड भी करता है कि आपकी जो दाल की क्वालिटी है वो कैसी है, तो उस हिसाब से इसे एडजस्ट कर ले और फिर इसे ढक्कन लगा के दस मिनट के लिए साइड में रख दें। उतने में कुछ मसाला हमें चाहिए। यहाँ पर मैंने लिया है हरी मिर्च, अदरक, लहसुन और साथ में हमें चाहिए कसूरी मेथी, एक चम्मच लिया है। और इन सब चीज़ों को थोड़े से पानी के साथ मिलाकर हमें एक स्मूथ पेस्ट बनानी है इस तरह से। तो इसे भी साइड में रख देंगे। उतने में एक कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे और तेल में धीरे धीरे करते हुए फुल्कियाँ डालते जाएंगे मूंग दाल से। पर ये बहुत ज़्यादा फैला हुआ नहीं होनी चाहिए और एकदम टाइट भी नहीं बननी चाहिए। टाइट बनने से क्या होता है, फुल्कियाँ काफ़ी ज़्यादा हार्ड होते हैं। बैटर बैटर अगर टाइट बनते हैं तो फुल्कियाँ हार्ड बनते हैं, बैटर अगर थोड़ा सा सॉफ्ट बनाओगे आप तो फुल्कियाँ भी सॉफ्ट ही बनेंगे। तो उस हिसाब से एडजस्ट करके बना ले और साइज़ एकदम छोटा छोटा बनाएंगे बहुत, क्योंकि ये जब फ्राई होते जाएंगे तो साइज़ में थोड़ा सा बढ़ जाते हैं, तो उस वजह से थोड़े थोड़े छोटे छोटे पोर्शन में इसको बनाएंगे जैसे फुल्कियाँ बनते हैं। तो ये देखिए ये सब बन के तैयार हो गए हैं और बहुत ज़्यादा फ्राई हमें इसको नहीं करनी है, मीडियम लो फ्लेम पर इसे इस तरह से फ्राई करके निकाल लेंगे। और कढ़ाई में थोड़ा सा तेल गरम कर लेंगे, फिर उसमें ऐड कर देंगे जीरा, साथ में थोड़ा सा नमक डाल देंगे और उसमें ऐड कर देंगे प्याज का पेस्ट। यहाँ पर मैंने एक बड़ा साइज़ का प्याज, अगर आप दो साइज़ ले, मीडियम साइज़ के प्याज ले सकते हो तो वो भी चलेगा, उससे कम ना करें। तो एक प्याज का पेस्ट मैंने इसमें डाल दिया है। अभी इसको हमें अच्छे से फ्राई करना है। तो ये देखिए फ्राई करते हुए इसका कलर इतना चेंज हो जाएंगे और ये काफ़ी फ्लफ़ी बनते जाएंगे। प्याज का पेस्ट जितना फ्राई होते जाएंगे इस तरह से ये फ्लफ़ी बनते जाएंगे और इसका कलर भी काफ़ी ज़्यादा चेंज हो जाएंगे। उसमें ऐड कर देंगे मूंग दाल का पाउडर जो हमने अलग से रख दिया था, उसे ऐड कर देंगे। इसे भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इससे क्या होता है, ग्रेवी में बहुत ही अच्छे से भुने हुए मूंग दाल की खुशबू आती है और ये ग्रेवी को थोड़ा गाढ़ा भी बनाते हैं। साथ में ये पेस्ट डाल देंगे जो हमें अदरक लहसुन के साथ बना लिया है। अब इन सब चीज़ों को मिलाते हुए इसे हमें अच्छे से भूनना है। प्याज पर ध्यान रखिएगा, सबसे पहले प्याज की पेस्ट को अच्छे से भून लें, नहीं तो बाद में ये नहीं भूनते हैं। फिर इसमें ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे कलर के लिए, जीरा पाउडर ऐड कर देंगे, धनिया पाउडर डाल देंगे और साथ में नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। नमक पहले भी मैंने डाला है तो उस हिसाब से नमक को एडजस्ट करना बहुत ज़रूरी है। अब सभी मसालों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसकी अच्छी खुशबू इसमें आ जाए। तो इसके लिए थोड़ा सा इसे भूनने की ज़रूरत है, पर ये काफ़ी टाइट बन रहे हैं तो इस वजह से थोड़ा सा मैंने पानी इसमें ऐड कर दिया है और पानी डालते ये थोड़ा सा और लिक्विड बन जाएंगे और इसे हमें भूनने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होती है। तो गैस का फ्लेम मीडियम लो रख के हमें इसको भूनना है जब तक कि ना इसके साइड में से तेल अलग हो रहे हैं तब तक। और ये देखिए ये अच्छे से भून के तैयार हो गए हैं। तो अब इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने टोटल डेढ़ कप पानी ऐड कर लिया है और इतना पानी ही हमें ज़रूरत है। तो इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम हाई करके पहले इस ग्रेवी जो है इसको पहले उबाल लेंगे, क्योंकि पहले ये काम करना बहुत ज़रूरी है। और जैसे कि आप देख सकते हो ये उबाल चुके हैं। फिर इसमें ऐड कर देंगे दाल की जो फुल्कियाँ है उसको। फिर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब इसको ढक्कन लगाकर हमें पकाना है जब तक कि ना दाल ग्रेवी को पूरा सोक कर लेता है या फिर दाल सॉफ्ट हो जाते हैं ग्रेवी को सोक करने की वजह से। तो इस तरह से इसे मीडियम लो फ्लेम पर ऐसे ही हम इसको छोड़ देंगे जब तक कि ना ग्रेवी थोड़ा सा गाढ़ा बन जाए। और ये देखिए ये हो गए हैं, ये काफ़ी गाढ़ा बन चुके हैं। फिर आखिर में इसमें ऐड कर देंगे मुट्ठी भर धनिया का पत्ता, इससे इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छे आते हैं। साथ में थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर स्प्रिंकल कर देंगे और आधा चम्मच घी इसमें ऐड कर देंगे। अब सभी चीज़ों को मिलाकर हमें इसको कुछ देर के लिए छोड़ना है। ग्रेवी इतना ही छोड़े क्योंकि बाद में ये और ज़्यादा गाढ़ा बनते जाएंगे। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। ऑफ करने के बाद इसे वापस से ढक्कन लगाएंगे और पाँच मिनट के लिए इसे स्टैंडिंग टाइम पे छोड़ देंगे ऐसे। फिर ये सर्व करने के लिए एकदम तैयार है। ये स्टीमिंग राइस के साथ बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और कोई भी सुझाव हो तो वो भी बताइए। तो चलिए फ्रेंड्स फिर।